खाली कुकर में और आपके घर में जो भी सामान पड़ा है उनसे आप एक ऐसी recipe तैयार कर सकते हैं जो आपको बहुत पसंद आएगी। सर्दियों में तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करें क्योंकि ये बनती है बहुत ही चटपटी और खाने में मज़ेदार। तो बिल्कुल भी मिस ना करें इस recipe को। ये recipe तैयार करने के लिए आपको सबसे पहले कुकर में ऑयल डालना होगा। वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पे सरसों का तेल डाला है। तेल में आपको डाल देना है जीरा। एक चम्मच जीरा डाल दें और साथ ही में तेज़ पत्ता डाल देते हैं तोड़कर। तेज़ पत्ता से खुशबू आती है। फिर आपको डाल देना है इसमें थोड़ी सी हींग। हल्की सी हींग हम डालेंगे, फिर आपको प्याज डाल देनी है। प्याज को मैंने चॉपर में बारीक चॉप कर लिया है और एक मीडियम साइज़ की प्याज थी जिसे मैंने चॉप किया है। इसे हम हल्का सा फ्राई करते हैं। प्याज जब तक कैरेमलाइज नहीं हो जाती। जैसे ही प्याज थोड़ी फ्राई होगी आपको डाल देना है लहसुन। लहसुन का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच मैंने लहसुन डाला है। ढेर सारा लहसुन है तो इसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। फिर आपको डाल देना है दो से तीन हरी मिर्ची चीरा लगी हुई। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते हैं तो ज़्यादा मिर्ची ना डालें। फिर आपको हल्का से इन्हें फ्राई कर लेना है। लहसुन को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का से हमने इन्हें फ्राई किया। फिर आपको डाल देना है इसमें टमाटर। तो एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने वापस से चॉपर में इस तरह से बारीक बारीक सा चॉप कर लिया है। चॉपर में ज़्यादा अच्छे से बारीक चॉप हो जाता है, आप काट के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस इन्हें भी हम फ्राई कर लेते हैं। टमाटर को भी आपको अच्छे से भून लेना है इसमें। और टमाटर वगैरह जब ये भुन जाएगा तो इसके बाद हम सब्जियां डालना शुरू करेंगे। आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जियां डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे लिया है एक आलू और साथ ही में गाजर। गाजर को भी मैंने चॉपर में जो है बारीक कर लिया है। उससे क्या होगा, ये जो हमारी recipe है बहुत ही टेस्टी बनेगी। इसके साथ ही हम मटर डाल देते हैं थोड़े से। ये सारी सीजनल चीज़ें हैं जो हम डाल रहे हैं। बहुत अच्छा टेस्ट आता है सर्दियों में स्पेशली। फिर आपको इन्हें अच्छे से चला देना है, अच्छे से भून देना है। गाजर का जो टेस्ट है वो आपको recipe खाने के टाइम पे पता चलेगा कि गाजर की वजह से ये recipe कितनी अच्छी बनी है। फिर आपको डाल देनी है इसमें हल्दी, साथ ही में लाल मिर्च पाउडर अपने स्वाद के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ डाल देते हैं जीरा पाउडर थोड़ा सा। ये मसालेदार और स्पाइसी बन रहे हैं राइस, तो हम इसलिए थोड़े मसाले डाल रहे हैं। फिर आपको थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और प्याज का और लहसुन का पाउडर है मेरे पास, ये भी हम थोड़ा सा डाल देते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। फिर आपको डाल देना है इसमें एक सैचेट जितना मैगी मसाला। मैगी मसाला नहीं है तो आप इसमें मीट मसाला डाल सकते हैं या कोई सब्जी मसाला भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे पूरा एक सैचेट डाला है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। फिर इसे हम चला लेते हैं और यहाँ पे हमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी मसाला भूनने के लिए। इसका मसाला हमें एकदम अच्छे से भूनना होगा तो पानी का डालेंगे इसमें और मसाले को हमें अच्छे से भूनना है। इसमें बहुत सारे मसाले गए हैं, मसालों का कच्चापन हमें निकालना ज़रूरी है। वैसे तो आप इसमें अपनी पसंद की और सब्जियां भी डाल सकते हैं, आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं।
मसाले को हम अच्छे से भूनेंगे तो बस चला के इसे ढक देते हैं और बस इसे भून जाने देते हैं लो फ्लेम पे, जब तक कि ये ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। ये देखिए, मसाला कितना अच्छा भुना हुआ दिखाई दे रहा है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। ये देखिए तो मसाला अच्छे से हमारा भुना दिख रहा है। थोड़ा सा इसे हम चला देते हैं और चलाते हुए थोड़ा सा भून देते हैं। इसके बाद हम इसमें पत्ता गोभी डालेंगे। ये जो राइस बन रहे हैं, स्पेशली पत्ता गोभी बेस्ड राइस है। इसमें हमने आलू तो डाले ही हैं, लेकिन जो मेन टेस्ट आने वाला है वो है पत्ता गोभी का टेस्ट। और गाजर तो टेस्ट को इन्हेंस करेगी, जो हमने बारीक करके डाली है ना, उससे बहुत अच्छा टेस्ट तो आएगा ही। तो पत्ता गोभी डाल के इसे हम ऐसे चला देते हैं पहले, और पत्ता गोभी को भी हमें हल्का सा भूनना होगा। थोड़ा सा सॉफ्ट जब तक नहीं हो जाते तब तक हम थोड़ा सा भून लेते हैं मसाले के साथ में। पत्ता गोभी आपको बाद में डालनी है। इसे हम कवर कर देते हैं और थोड़ी देर के लिए इसे भी हम भुनने देते हैं लो फ्लेम पे। एक दो मिनट बाद ढक्कन हटाएँगे और ये देखिए तो पत्ता गोभी भी थोड़ी सॉफ्ट दिखाई दे रही है। इसे हम थोड़ा चला लेते हैं पहले। फिर हम इसमें चावल डालना शुरू करेंगे तो पहले हम इसे थोड़ा सा चलाएँगे। फिर यहाँ पे हम राइस डाल देते हैं। दो कप राइस को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। आप इसे दस मिनट के लिए भिगा के भी रख सकते हैं चावल को। फिर आपको पानी डाल देना है। डेढ़ कप हम पानी का इस्तेमाल करेंगे, या फिर मैं यूँ बोलूँ आपको पानी उतना डालना है कि लेवल तक रहना चाहिए। फिर मैंने नमक डाल दिया और धनिया डाल दिया है। धनिया इस टाइम पे भी डालेंगे और लास्ट में भी डालेंगे। इस टाइम पे अगर आप धनिया डाल देते हैं तो जो ये जब ये चावल पकेंगे तो इनकी धनिया की बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है। अच्छे से मिक्स किया मैंने और मैंने आपको बताया था कि हमें पानी इतना रखना है कि लेवल तक रहे। ये देखिए, ना एकदम चावल डूबे हुए हैं और ना ये बहुत कम है पानी, तो इतना ही पानी आपको डालना होगा खिले खिले चावल बनाने के लिए। ढक्कन को मैंने बंद किया और दो सीटी लगानी है, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं लगानी है। गैस को हमें बंद करना है और तुरंत प्रेशर निकालना है। प्रेशर निकाल के इसे हम चला देते हैं इस तरीके से। अगर आप प्रेशर नहीं निकालेंगे तो प्रेशर में जो चावल है वो बहुत ज़्यादा फिर सॉफ्ट हो जाएँगे और खिले खिले नहीं बनेंगे। इसे आपको एक बार चलाना ज़रूर है। एक बार चला के धनिया डाल दें और बंद कर दें। चलाने से ये होता है कि भाप निकल जाती है और जो चावल है वो और भी ज़्यादा खिले खिले दिखाई देंगे ठंडे होने के बाद में। ये देखिए, ये हमारे पत्ता गोभी के बहुत ही टेस्टी, Spicy, मसालेदार, चटाकेदार चावल जो है तैयार हो गए हैं। आप इसे रायते के साथ खा सकते हैं या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। यकीन मानिए ये फ्राइड राइस से भी बहुत टेस्टी है। recipe अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें।